Hello everyone, welcome to WsCube Tech, myself Deep और हम बात कर रहे हैं python प्रोग्रामिंग की। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग अगेन बात करने वाले हैं इफ और कंडीशनल स्टेटमेंट के इफ एल्स की। तो पिछले वीडियो में आपने देखा था कि हमने किस तरह से इफ एल्स का यूज़ किया था और जिस जहाँ पर भी हम लोग उसका यूज़ करते हैं तो वहाँ पर क्वेश्चन में हमें एक चीज़ निकालनी होती है, वो है टू ऑप्शन का तरीका, ठीक है। मतलब क्वेश्चन पढ़ते अगर आपको लगता है कि इस क्वेश्चन में हमें दो काम करने हैं, या तो ये वाला या ये वाला, ठीक है, तो वहाँ पर आप लोग इफ एल्स को आराम से सेट कर सकते हैं, आराम से, कहीं दिक्कत नहीं आएगी। बस उसके लिए आपको याद होना चाहिए कि इफ कैसे लिखा जाता है और एल्स कैसे लिखा जाता है। आज का ये जो वीडियो दोस्तों, ये इफ एल्स का वीडियो नहीं है, ये केवल इफ का वीडियो है। मतलब मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है। तो व्हाइट बोर्ड पर चलते हैं। हम बात कर रहे हैं इफ एल्स की कि इफ एल्स जो है ये एक कंडीशनल स्टेटमेंट है, जो कि कंट्रोल स्टेटमेंट है। ये कुछ लाइनें चलाता है और कुछ लाइनें छोड़ता है, और इसका यूज़ हम लोग तभी करते हैं जब क्वेश्चन के अंदर हमारे पास में दो ऑप्शन मिल रहे हो, जैसे कि फेल या पास, लीप ईयर है या नहीं है, इवन है या ऑड है, इस तरह के दो ऑप्शन मिल रहे हैं, तब हम लोग क्या लगाते हैं, इफ एल्स दोनों लगाते हैं। लेकिन दोस्तों कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जहां आपके पास में एक ही कंडीशन आती है, एक ही सिचुएशन आती है, एक ही ऑप्शन मिलता है, ठीक है। तो उसको पहले समझते हैं और हम लोग वहां पर बात करेंगे कि वहां पर केवल इफ लगेगा। मतलब अगर मैं टेक्निकली बात करूं तो ऐसा कोई रूल नहीं है कि इफ और एल्स दोनों साथ में आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे इफ कैन कम अलोन, मतलब खाली इफ आ सकता है प्रोग्राम में, लेकिन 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 बट, ठीक है, else else can't come alone, else can't come alone. खाली इफ हम लोग लिख सकते हैं। ऐसा बहुत बार होगा कि प्रोग्राम में केवल हमें इफ दिखाई दे रहा है, लेकिन खाली एल्स कभी नहीं होगा, ठीक है। कांट कम अलोन, तो अलोन लिखना था, मैं यहाँ पर अलोन लिख दिया, ठीक है। तो इसको मैं हटा देता हूँ और यहाँ पर मैं इसको अलोन कर देता हूँ, अलोन मतलब केवल इफ आपको अपीयर हो सकता है प्रोग्राम के अंदर। कुछ सिचुएशन ऐसे होती है जिसमें केवल इफ का यूज़ करते हैं, लेकिन एल्स का यूज़ नहीं करते। अगर आप इसको टेक्निकल व्यू में देखना चाहें तो आप ये भी देख सकते हैं, आप क्या कहते हैं सर, कंडीशन जो है वो हमेशा इफ के साथ लिखी जाती है, इसलिए खाली इफ लिखा जा सकता है, लेकिन एल्स आप लोग कभी इसलिए नहीं लिख सकते क्योंकि एल्स के साथ कभी कंडीशन नहीं लिखा जाती, ठीक है। तो जब आपने खाली एल्स लगाएंगे तो कंडीशन कहाँ लिखेंगे आप, क्वेश्चन तो वहीं अराइज हो गया। तो इसीलिए कभी भी प्रोग्राम के अंदर एल्स नहीं आएगा इकलौता, एल्स हमेशा इफ के पेयर में आता है, ओके। अब मान लीजिए अगर आपके पास में एक इफ है और दो एल्स आ रहे हैं, तो उसका मतलब प्रोग्राम में कहीं ना कहीं गलती हुई है और वो आपको एरर जरूर देगा। तो हर एल्स को काम करने के लिए इफ, इफ की जरूरत पड़ती है। मान लीजिए मैं ऐसा लिखता हूँ, सपोज करो इफ, ठीक है, और यहाँ पर कुछ लाइन लिखी हुई है, फिर मैंने लिख दिया एल्स, यहाँ पर कुछ लाइन लिखी हुई फिर लिख दिया एल्स, इस तरह से। तो आप कहेंगे सर ये जो एल्स है वो इस वाले इफ का है, ओके, पर ये एल्स किसका फिर, तो या तो फिर ये एल्स आपको एरर देगा या तो ये एल्स आपको एरर देगा, याद रखिएगा।
तो एल्स के लिए इफ़ की ज़रूरत है, लेकिन इफ़ को एल्स की ज़रूरत नहीं है। तो आप कहेंगे ठीक है सर, मान भी लेते हैं, ये आपकी बात बिल्कुल सही है, लेकिन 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 इसका यूज़ कहाँ है, कैसे पता लगा है क्वेश्चन को देखते हुए कि इसमें केवल इफ़ आएगा, एल्स नहीं आएगा। ओके, तो क्या सिचुएशन होती है जहाँ पर हम लोग बात करते हैं कि सर हमारे पास केवल इफ़ यूज़ हो। तो सिचुएशन समझ लीजिए दोस्तों। मान लीजिए अगर मैं आपको क्वेश्चन में ये कहता हूँ कि अगर किसी को टेन थाउजेंड से कम है, ओके, तो उसको मैं डिस्काउंट दे रहा हूँ टेन परसेंट। बस इतना सा मैंने आपको बताया। ये नहीं बताया कि अगर टेन थाउजेंड से ज़्यादा शॉपिंग करेंगी किसी ने तो उसको कितना डिस्काउंट मिलेगा, ये मैंने नहीं बताया। मैंने सिर्फ इतना सा बताया है कि अगर टेन थाउजेंड से कम शॉपिंग करता है कोई तो उसको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो आप समझ गए? तो आपको ये पता है कि टेन थाउजेंड शॉपिंग जो करेगा बंदा उसको अगर टेन थाउजेंड से अंडर में है तब तो उसको टेन परसेंट डिस्काउंट देना है। बट आपको ये नहीं पता चल रहा क्वेश्चन को देखते हुए कि टेन थाउजेंड से अबव होने पर कितना आपको डिस्काउंट देना है या नहीं देना है या करना है, वो आपको नहीं बताया गया है। तो उस केस में हमारे पास में केवल इफ़ का यूज़ करेंगे। और जहां आपको ऐसा लग जाता है कि भाई टेन थाउजेंड की शॉपिंग से अगर अंडर करता है कोई, अंडर टेन थाउजेंड शॉपिंग करता है तो उसको टेन परसेंट डिस्काउंट दे रहे हैं, और अबाउट टेन थाउजेंड शॉपिंग करेगा बंदा कोई भी तो उसको ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट देंगे। तो यहाँ आपको दोनों ऑप्शन मिल रहे हैं कि टेन थाउजेंड को हम लोग चेक करेंगे, लेस है तो टेन परसेंट डिस्काउंट, मोर है तो ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट। लेकिन अगर क्वेश्चन में ही ऐसा लिखा हो कि आपका टेन थाउजेंड से बिलो है तो टेन परसेंट डिस्काउंट है, लेकिन ये नहीं लिखा है कि टेन थाउजेंड से अबव होने पर कितना करना है, तो उस सिचुएशन में हमारे पास केवल इफ़ लगेगा, एल्स के लिखने की रिक्वायरमेंट नहीं है दोस्तों। ओके, और ऐसी बहुत सी सिचुएशन हो सकती है जहां आप पढ़ते हैं आपको लगेगा कि सर ये वैल्यू होने पर हमें ये काम करना है, और आपको ये नहीं पता कि ये वैल्यू नहीं होगी तो क्या काम करना है, ये नहीं बताया। तो कई बार प्रोग्राम के अंदर आपको यूनिडायरेक्शनल या यूनि ब्रांचिंग का ऑप्शन मिलता है, जिसको हम लोग क्या कह सकते हैं, आ, खाली इफ़ से बना सकते हैं। तो टेक्निकली आप देखें तो खाली इफ़ लिख सकते हैं, एल्स नहीं लिख सकते हम लोग। और खाली इफ़ के लिए मैं आपको प्रोग्राम करवाई देता हूँ, यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर कितना सही है। तो स्टूडेंट देखो, ये वाला जो पिछले हमने वीडियो में देखा था, ये वही प्रोग्राम है जहाँ पर मैंने इफ़ भी यूज़ किया है और एल्स दोनों यूज़ किया है। ठीक है, अगर मैं यहाँ से टेक्निकली अगर मैं इफ़ को हटा दूँ, क्या हटा दूँ, इफ़ को हटा दूँ, तो आप यहाँ पर मैं आपको रन करके दिखाता हूँ, ये आपको दे देगा एरर। ठीक है, देखो एरर आ गई, इनवैलिड सिंटैक्स। तो ये एल्स का भी आप इकलौता लिख नहीं सकते। और अगर मैं आपको बात करता हूँ कि कुछ टाइम के लिए मैं एल्स को हटा देता हूँ, तो दोस्तों ये एरर नहीं देगा मुझे, याद रखना है, ये एरर नहीं देगा, ये प्रोग्राम रन कर देगा। आप समझ रहे हो ना? इसका मतलब आपको यहाँ से पता चल गया है कि सर आ, जो हमारे पास में है कि 40 से ज़्यादा परसेंटेज है तब तो वो पास है, और 40 से कम वाले को फेल किया ही नहीं हमने, पता ही नहीं हमें करना क्या है, फेल करना है या कुछ और काम करना है। तो ये क्वेश्चन उस तरह से बन गया। चलिए इसी क्वेश्चन को हम इंप्रूव कर देते हैं आपके लिए। तो मैं पहले प्रोग्राम में आऊँगा, उसको मैं थोड़ा सा लार्ज स्केल पर कर देता हूँ, और क्वेश्चन मैं इसको ऐसा देता हूँ आपको, write a write a program in Python to find student is fail या इज स्टूडेंट इज पास. ठीक है, ठीक है, कि स्टूडेंट पास है या नहीं है, इज स्टूडेंट पास, ये हमने क्वेश्चन आपको दिया है, पास है या नहीं, बस ये पास बताना है क्या है क्या नहीं है, ठीक है। और उसके लिए मोर देन वाला जो स्टूडेंट वो पास होगा, ठीक है। और बाकी आपको कुछ नहीं देखा, बाकी मैं सब हटा देता हूँ, ठीक है। तो आपको ये चीज़ समझ में आ गई ना दोस्तों, बाकी वाला ये सब हटा देता हूँ। अब आप देखिएगा इसमें क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि फाइंड करें क्या स्टूडेंट पास है, ठीक है। तो इसके लिए हमने ये नहीं बताया कि भाई ये बताया कि फोर्टी परसेंट से ज़्यादा है तो स्टूडेंट पास है, पर ये नहीं बताया कि फोर्टी से कम है तो उसको फेल लिखना है या क्या करना है, ये बिल्कुल पता नहीं चल रहा है कि सर एल्स में क्या कर रहे हैं। तो इस क्वेश्चन को हम लोग ऐसे बनाएंगे, मार्क्स ले लेंगे, अगर फोर्टी से ज़्यादा है तो हमें क्या करना है, इफ लगाना है और एल्स तो लगाना ही नहीं है। चलिए इस प्रोग्राम को चला के देखते हैं कि इसका बिहेवियर कैसा आएगा, ठीक है। तो इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ यहाँ पर। चलिए इस प्रोग्राम को हम लोग रन करते हैं, पहले रन किया और ये हमसे पूछ रहा है मार्क्स, तो मार्क्स मैंने डाला, सपोज करो मार्क्स डाले सेवेंटी, तो ये जो सेवेंटी है दोस्तों वो आपके इस वाले वेरिएबल में आ जाएंगे। इसको भी मैं थोड़ा हफ कर देता हूँ, यहाँ सेवेंटी आ जाएंगे और ये चेक करेगा seventy is greater than forty, true true है तो आपका ये चल जाएगा पास और थैंक यू आ जाएगा लिखा हुआ। तो आप देखेंगे यहाँ पर थैंक यू आ जाएगा अगर मैं यहाँ पर सेवेंटी डालूँ तो, ठीक है। और क्या हो ऐसे प्रोग्राम में जहाँ एल्स नहीं हो, ठीक है। तो इस प्रोग्राम को मैं दोबारा रन करता हूँ, ये मैंने रन किया, यहाँ पर मैंने डाला सपोज करो थर्टी मार्क्स। तो दोस्तों इस बार मैं आपसे पूछूंगा कि मार्क्स में कितनी वैल्यू है, आप कहेंगे थर्टी। यहाँ पर हमारा जो python है उसको थर्टी रखेगा, थर्टी ग्रेटर देन फोर्टी आप कहेंगे फॉल्स है, फॉल्स है तो एल्स चलना चाहिए, लेकिन एल्स तो है नहीं, तो कुछ नहीं होगा दोस्तों, घबराने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा और आपके पास सीधा पास ये थिंकिंग वाला जो है थैंक यू वाला ये प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। तो आपको केवल थैंक यू थैंक यू दिखाई देगा और आपको कुछ दिखाई नहीं देगा, ठीक है। तो मैं डालता हूँ थर्टी और उसको रन करता हूँ, थैंक यू दिखाई दे रहा है, क्योंकि जब कंडीशन ट्रू है तब तो चलेगा और कंडीशन ट्रू नहीं है तो कुछ नहीं होगा दोस्तों, प्रोग्राम के अंदर इसका कोई इफेक्ट नहीं आएगा। तो ये भी पॉसिबल है कि हम जब काम करते हैं तो खाली इफ आ सके, क्लियर है। चलिए ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया कि यहाँ पर ये काम किया जा सकता है। अब हम लोग बात करते हैं कि सर सिंगल जब ऑप्शन आता है तो हम लोग खाली इफ लगाएंगे, जब हमारे पास में दो ऑप्शन मिलते हैं ये या फिर वो वाला, तो हम लोग इफ एल्स दोनों लगाते हैं। और अगर हमें मल्टीपल ऑप्शन मिल जाए, जैसे कि वो याद है शॉपिंग वाला प्रोग्राम, टेन परसेंट डिस्काउंट, तो आपको टेन थाउजेंड की शॉपिंग तो टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, ट्वेंटी थाउजेंड की शॉपिंग करोगे तो ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, थर्टी थाउजेंड की शॉपिंग करोगे तो थर्टी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, याद है ना। तो ये वाला प्रोग्राम हम लोग करके देखते हैं और इसमें देखते हैं कि भाई इसमें तो ज़्यादा ऑप्शन आ रहा है तो इसमें आपको ज़्यादा इफ एल्स काम में लेने पड़ेंगे। ओके, तो ये काम में कैसे लेते हैं, चलिए ये भी मैं आपको पढ़ा देता हूँ। और यहाँ पर मैं प्रोग्राम को थोड़ा सा शॉर्ट में लिख देता हूँ, ठीक है दोस्तों। शॉर्ट में मतलब मैं यहाँ पर पूरी लैंग्वेज नहीं लिखूंगा, मैं बस आपका जो मेन मेन जो कहता है ना उसका जो मेन उसकी जो समरी है बस वो लिखूंगा कि आपको टेन परसेंट टेन थाउजेंड से अगर आपका लेस है अगर आपका अमाउंट मैं देखता हूँ परचेस अमाउंट कहता हूँ P amount P A M T अगर टेन थाउजेंड से कम है तो आपको डिस्काउंट कितना देना है, टेन परसेंट, ठीक है। और चलो यहाँ पर मैं, क्योंकि बहुत मल्टीपल लाइन लिखनी पड़ेगी ना, तो मैं यहाँ पर ट्रिपल कोट्स वाला मल्टीपल लाइन इनपुट ले लेता हूँ, ठीक है, मल्टीपल लाइन। चलिए अब मैं कहता हूँ पी अमाउंट मेरा जो पी अमाउंट होगा अगर वो लेस देन ट्वेंटी थाउजेंड है, ठीक है, ट्वेंटी थाउजेंड है, and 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 P amount जो है हमारा ग्रेटर देन किससे हो, टेन थाउजेंड से, मतलब टेन थाउजेंड से ट्वेंटी थाउजेंड की भी शॉपिंग करी आपने तो आपको डिस्काउंट कितना मिलेगा दोस्तों, तो आपको डिस्काउंट मिलेगा ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। फिर मैं कहता हूँ कि जो परचेस अमाउंट है जिसको मैंने पी ए एम टी लिखा है वो अगर आपका बड़ा है, ठीक है, यानी छोटा है मतलब थर्टी थाउजेंड से, एंड एंड पी अमाउंट आपका अगर बड़ा है, P A M T amount is greater than twenty thousand से बड़ा है, तो इसको हम लोग दे रहे हैं थर्टी परसेंट। तो यह आपको तीन ऑप्शन मिल रहे हैं, ठीक है। और एक और ऑप्शन मैं आपको दे देता हूँ, पी अमाउंट अगर हमारा ग्रेटर देन है, बड़ा है, थर्टी से बड़ा है, ठीक है, थर्टी से बड़ा है पूरा, तो इसको हम लोग डिस्काउंट देंगे फोर्टी परसेंट। बस ये मैंने आपको पूरी सिचुएशन समझा दी है, ये हमारे प्रोग्राम का पूरा क्या है ना सार था वो बताइए। तो दस हज़ार से कम वाले को कितना मिलना है, कैसा दस हज़ार से कम वाले को मैं आपको इसको आपको तो मैं इसको इस पर दिखा देता हूँ आपको, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए ये मेरी पी अमाउंट की लाइन है, ठीक है भाई, पी अमाउंट परचेस अमाउंट, ठीक है भाई। यहाँ पर मैंने लिख दिया टेन थाउजेंड, यहाँ लिख दिया ट्वेंटी थाउजेंड, यहाँ लिख दिया थर्टी थाउजेंड, इस तरह से। तो अगर आपने आपने जो परचेस अमाउंट किया है वो अगर यहाँ पर आ रहा है, मतलब इनके बीच आ रहा है, है ना, इस लाइन के बीच आ रहा है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो आपको कितना डिस्काउंट मिल रहा है, टेन परसेंट। अगर यहाँ से लेकर यहाँ के बीच आ रहा है, टेन थाउजेंड से ट्वेंटी थाउजेंड के बीच आ रहा है, तो आपको कितना डिस्काउंट मिलेगा, ट्वेंटी परसेंट। और ट्वेंटी थाउजेंड से थर्टी थाउजेंड के बीच आ रहा है तो क्या मिलेगा, थर्टी परसेंट। और थर्टी से ज़्यादा है तो फोर्टी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। अब ज़्यादा कितना भी हो सकता है, fifty thousand, sixty thousand, seventy thousand, कितना भी हो, थर्टी से अगर अबाउट मिल रहा है तो टेन ये फोर्टी परसेंट देना है, और टेन से कम चाहे कितना भी, एक रुपये भी क्यों ना हो, तो उसको टेन परसेंट डिस्काउंट देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सिंपली वे से आपको ये प्रोग्राम करके दिखाऊंगा। चलते हैं हमारे प्रोग्राम की तरफ और हम लोग बात करेंगे यहाँ पर कि सबसे पहले तो ये चेक करेंगे कि उसका अमाउंट कितना है। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा एंटर परचेस अमाउंट, ठीक है, ये प्रॉम्प्ट है परचेस अमाउंट। प्रॉम्प्ट मतलब आपको पता चल जाएगा कि हम लोग यहाँ पर क्या लिख रहे हैं, और इसको मैं यहाँ पर पी अमाउंट नाम से डिनोट करूँगा। फिर मैं चेक करूँगा यहाँ पर कि जो पी अमाउंट है मेरा, P amount okay is greater than या सॉरी इज लेस देन, पहले तो टेन वाला लगा लूँ, टेन थाउजेंड है, ठीक है, ध्यान से सुनेगा दोस्तों, टेन थाउजेंड से कम है तो हमें कितना परसेंट डिस्काउंट दिखाना है, सिर्फ दिखाते हैं टेन परसेंट डिस्काउंट, हमें सिर्फ ऑफर दिखाना है, ठीक है, टेन परसेंट डिस्काउंट।
डिस्काउंट ऐसे। ओके, अब मैं आपसे पूछता हूँ दोस्तों, अगर आपने कोई भी अमाउंट यहाँ पर एंटर किया पी अमाउंट, तो क्या होगा यहाँ पर? जैसे मान लीजिए उसने एंटर किया फाइव थाउजेंड या वो करेगा ज़्यादा, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर चेक करेंगे कि जो अमाउंट होगा वो टेन थाउजेंड से कम है तो ये हमारा चल जाएगा ये, और अगर टेन थाउजेंड से कम नहीं है, इसका मतलब टेन थाउजेंड से ज़्यादा होगा, तो उस केस में हम लोग यहाँ पे यहाँ पर यूज़ करेंगे एल्स का, एल्स का यूज़ करेंगे। ओके, और फिर लगाएंगे इफ, क्या लगाएंगे वापस, फिर लगाएंगे हम लोग इफ। अब टेन थाउजेंड से ज़्यादा फिर हमारे पास में और कंडीशंस है, क्योंकि टेन के थाउजेंड से अगर ज़्यादा है तो कितना ज़्यादा है, ट्वेंटी और थर्टी के बीच में है या नहीं, तो हम लोग क्या लगाएंगे यहाँ पर इफ। तो इसको हम लोग प्रोग्राम को कॉम्प्लेक्स जो है ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होगा आपके लिए फर्स्ट टाइम, तो यहाँ थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा कि यहाँ पर python आपको क्या फैसिलिटी देता है। तो मैं इस प्रोग्राम को दो ढंग से बनाने वाला हूँ। तो पहले तभी समझ लेते हैं कि या तो अमाउंट टेन थाउजेंड से कम होगा तो हम लोग यहाँ आ जाएंगे, और ज़्यादा होगा तो यहाँ आ जाएंगे। अब ज़्यादा होगा तो कितना ज़्यादा है वो यहाँ पर फिर चेक करना पड़ेगा हमें, फिर कंडीशन लगाएंगे हम लोग यहाँ पर और पूछेंगे क्या हमारा जो अमाउंट है, अमाउंट का मतलब पी अमाउंट है ना, पी अमाउंट लिखना मुझे, P A M T amount, और यहाँ पर भी लिखेंगे पी अमाउंट। क्या पी अमाउंट हमारा ग्रेटर है टेन थाउजेंड से, एंड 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 लगाएंगे एंड ऑपरेटर, ठीक है भाई, और P amount, P amount, P amount A M T लिखा मैंने, इज लेस देन कितना है भाई, ट्वेंटी। तो क्या हम लोग इस रेंज में आ रहे हैं? यस, अगर इस रेंज में आ रहे हैं तो आपको कितना परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा भाई, आपको कितना परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आप लिखेंगे प्रिंट, प्रिंट, हाँ मैंने यहाँ पर लिखा है twenty percent, twenty percent discount आपको मिलने वाला है, ठीक है। तो या तो टेन से कम होगा तो यहाँ पर हमारा काम हो जाएगा, और टेन से ज़्यादा हुआ अमाउंट तो पहले चेक करेंगे टेन से ज़्यादा कितना है, क्या टेन और ट्वेंटी के बीच में है तो ये मिलेगा। ओके, फिर हम लोग यहाँ पर आएंगे और एल्स लगाएंगे, क्योंकि अगर वो इस रेंज में नहीं हुआ, क्या पता ट्वेंटी से ज़्यादा हो, ठीक है, तो हम लोग वापस लगाएंगे एल्स, फिर लगाएंगे कॉलन और फिर लगाएंगे नीचे और लगाएंगे इफ, इफ फिर मैं चेक करूंगा कि जो मेरा जो पी अमाउंट है, P M T is greater than twenty thousand and and less than P A M T is less than thirty thousand. तो हमें कितना देना भाई, हमें कितना देना है अमाउंट, तो हम कहेंगे सर हमें उसमें अमाउंट देना है, डिस्काउंट देना है थर्टी परसेंट का, तो प्रिंट प्रिंट थर्टी परसेंट डिस्काउंट, ठीक है फ्रेंड्स। फिर हम लोग यहाँ पर एल्स और लगाएंगे, यहाँ पर क्यों लगाएंगे एल्स, एल्स इसलिए लगाएंगे दोस्तों क्योंकि हमारे पास में टेन से लेकर टेन ट्वेंटी के बीच में है तो ये चल जाएगा, और ट्वेंटी से लेकर थर्टी के बीच में है तो ये चल जाएगा, और थर्टी से अबव हुआ तो, तो ये चल जाएगा। तो print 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 forty percent discount, forty percent discount, ठीक है।
ओके, ये हमारा प्रोग्राम बन गया। एक बार इसको मैं चला के दिखाता हूँ यहाँ पर। ये हम लोग कोई भी अगर दूसरी लैंग्वेज होती है तो भी हम लोग ऐसे काम करते हैं। तो आप बताइए अमाउंट कितना डालना है, तो इस प्रोग्राम को मैं कुछ टाइम के लिए छोटा कर दूँ, हाँ ये यहाँ से। तो अमाउंट जो है दोस्तों मुझे यहाँ पर एंटर करना पड़ेगा। सपोज करो मैंने क्या फाइव थाउजेंड, क्या क्या फाइव थाउजेंड, तो सबसे पहले आएगा और यहाँ पर जो पी अमाउंट की जो वैल्यू होगी दोस्तों वो होगी फाइव थाउजेंड। कितनी होगी? Five thousand. Five thousand is less than ten thousand. आप कहेंगे यस ट्रू है, ट्रू है तो ये चल जाएगा, चल जाएगा। और फिर इसके बाद में ये एल्स चलेगा नहीं, ये अगर एल्स नहीं चलेगा तो ये सब कुछ एल्स के अंदर है, फिर कुछ नहीं चलना है, सीधा टेन परसेंट डिस्काउंट आएगा और थैंक यू लिखा हुआ आएगा, आ जाएगा दोस्तों। तो देखिए एंटर मार के देखता हूँ, देखो टेन परसेंट डिस्काउंट ट्वेंटी आ गया, थैंक यू लिखा हुआ आ गया। चलिए अब हम उसकी बात करते हैं, एक और वैल्यू डाल के देखते हैं। यहाँ पर हम लोग रन करते हैं प्रोग्राम को और इस बार मैं अमाउंट डालता हूँ सपोज करो फिफ्टीन थाउजेंड, फिफ्टीन थाउजेंड। तो अब देखिएगा इसमें वापस ये जब प्रोग्राम चलेगा तो आपसे अमाउंट मांगेगा, इसकी वैल्यू हो गई फिफ्टीन थाउजेंड। तो fifteen thousand is less than ten thousand, ये तो हो गया कंडीशन फॉल्स, फॉल्स तो आपका ये एल्स में आ गया। एल्स में आती है आप लोग सीधा पहले यहाँ पर आओगे, फिर देखेंगे कि fifteen thousand is greater than ten thousand, yes true है, और fifteen thousand is less than twenty thousand, yes true है। एंड में अगर दोनों ट्रू है तो आंसर क्या होता है? ट्रू, मतलब ये वाला इफ चलेगा यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो आपका ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट हो जाएगा। और ये बिल्कुल ये वाला एल्स चलेगा नहीं दोस्तों, याद रखिएगा ये एल्स नहीं चलेगा। तो आपको इस बार आ जाएगा ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट लिखा हुआ आ जाएगा और थैंक यू आ जाएगा। ठीक है, चलिए एक बार और इस प्रोग्राम को हम लोग समझाते हैं आपको। फिर इसको मैंने रन किया, मैंने वैल्यू डाली सपोज करो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, तो यहाँ पर आएगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड को हम लोग यहाँ पर हमारा python रखेगा और चेक करेगा twenty five thousand is less than ten thousand, no no, तो हमारा ये एल्स चलना शुरू हो जाएगा। इस एल्स में हमने वापस यहाँ पर अंदर आ गए हैं पी अमाउंट इसके अंदर, और ये देखेगा twenty thousand is greater than ten thousand, yes ये तो है ट्रू है। Twenty five thousand is less than twenty thousand, ये कहेगा नो। तो अगर एल्स एंड लगाते हैं, एंड में अगर एक भी फॉल्स हो जाता है तो हमारी कंडीशन क्या हो जाती है, फॉल्स हो जाती है। और तो यहाँ पर पूरी कंडीशन फॉल्स हो गई दोस्तों, ये पूरी कंडीशन क्या हो गई, फॉल्स हो गई है। तो हमारे पास में ये तो चलेगा नहीं और ये एल्स चलेगा, ठीक है, ये वाला चलेगा। अब ये चलेगा तो ये वापस चेक कर रहा है कि twenty five thousand is greater than twenty thousand, yes, twenty five thousand is less than thirty thousand, yes. तो अगर दोनों येस हो रहे हैं, दोनों ट्रू हो रहे हैं, तो आपका ये वाली लाइन चल जाएगी थर्टी परसेंट डिस्काउंट वाली। ठीक है, तो दिखाता हूँ मैं आपको, तो थर्टी परसेंट डिस्काउंट आ गया। ओके, अब इस प्रोग्राम को दोबारा चलाते हैं हम लोग और यहाँ हम लोग वैल्यू डालेंगे। सपोज करो वैल्यू हमने डाली फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है, वापस प्रोग्राम में आते हैं। यहाँ से आपने इसके थ्रू यूजर से आपने वैल्यू लेनी है फिफ्टी थाउजेंड, और वो फिफ्टी थाउजेंड किसमें आ गई, ए एम टी के अंदर आ गई। फिर पी एम टी के अंदर आपसे पूछेगा fifty thousand is less than ten thousand, आपको कहना नो नो, तो हम लोग इस वाले एल्स में आ गए।
ठीक है, ब्लिंकर देखते जाएगा दोस्तों, ब्लिंकर है ना ये वाला, इस वाले एल्स में आ गया। इससे सबसे पहले यहाँ पर ये चेक किया कि fifty thousand greater than twenty ten thousand, yes, but ये तो ट्रू हो गया, लेकिन ये वाली कंडीशन फॉल्स हो जाएगी क्योंकि पी जो अमाउंट है fifty thousand less than twenty thousand, ये फॉल्स हो गया। फॉल्स हो गया तो हम लोग इस वाले एल्स में आ जाएंगे। यहाँ आगे, यहाँ आकर हमने फिर वापस एक और इफ लगा रखा है अंदर, और फिर हमने चेक किया fifty thousand is greater than twenty thousand, आप कहेंगे yes. Fifty thousand is less than twenty thirty thousand, no no, तो ये वाला चले गया नहीं और हम लोग सीधा इस वाले एल्स में आ जाएंगे ना भाई। और यहाँ का हमें क्या करना है, फोर्टी परसेंट डिस्काउंट प्रिंट करना है। ठीक है, बहुत ही आसान तरीका था, यहाँ पर देखेंगे फोर्टी परसेंट आ गया। तो ये जो है दोस्तों, इसको हम लोग कह सकते हैं, इस तरीके को हम लोग कहते हैं, या काफ़ी बुक वाले इसको कहते हैं लेडर इफ एल्स। क्या बोलते हैं? ऐसा हो सकता है कि इफ के अंदर इफ आ जाए, ऐसा भी हो सकता है कि एल्स के अंदर इफ आ जाए। तो ये एक लेडर जैसे बन रही है, आप देख रहे हैं स्टेप बाय स्टेप ये नीचे चल रहा है, मेरे हाथों को देखिएगा आप, ये कुछ ऐसे चल रहा है स्टेप बाय स्टेप, इसको कहते हैं लेडर स्टेप या लेडर इफ एल्स. मैं कहता हूँ क्या फ़र्क पड़ता है ये लेडर हो या फिर सीढ़ियाँ हो, चाहे वो बंगला हो, क्या फ़र्क पड़ता है हम लोगों को, हमें तो सीधा लॉजिक से मतलब है। मतलब आपको वो कहता है कि इफ के अंदर इफ आ गया तो ये नेस्टेड इफ हो गया। अच्छा, अब इसको हम लोग समझाते हैं आपको। मैं इस चीज़ से लेकर काफ़ी ऑथर से परेशान हूँ, एक दो को तो मैंने लिख भी डाला है। मैंने कहा यार क्या फ़र्क पड़ता है कि इफ के अंदर, वो कहते हैं कि इफ के अंदर जब कभी भी इफ आएगा तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, नेस्टेड इफ बोलेंगे। ठीक है, बोल दे तो क्या हो गया, आ गया तो आ गया। इफ के अंदर क्या नहीं आ सकता, सब कुछ आ सकता है। इफ के अंदर फोर आ सकता है, इसके अंदर प्रिंटफ आ सकता है, इसके अंदर हेलो आ सकता है, जो आपकी इच्छा वो आप इफ में लिखिएगा, है ना। तो ये थोड़ा हुआ कि इफ के अंदर इफ आया तो इसको नेस्टेड बोलेंगे, इफ के अंदर फोर आ गया, मान लो मैं फोर का यूज़ कर रहा हूँ तो इसको क्या नाम दोगे आप, कोई नाम है नहीं इसका तो, तो या तो सबके नाम दो या तो फिर नाम दो ही मत ना। ये सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए दो टॉपिक बनाए गए हैं एक्स्ट्रा। एक तो है नेस्टेड इफ वाला, नेस्टेड इफ का मतलब समझ गए, इफ के अंदर इफ आया तो उसको नेस्टेड इफ बोलेंगे, इफ के अंदर कुछ और आया तो क्या बोलोगे, पता ही नहीं सर क्या बोलना है। तो वो नाम क्यों दिया है, क्या फर्क पड़ता है इफ के अंदर इफ आया या इफ के अंदर कुछ और आया, मुझे तो कोई फर्क नहीं पड़ता, जो आया अपन को तो चलाना है, अपन को चलाने से मतलब होना चाहिए ना। तो ये सिर्फ अपने टॉपिक बढ़ाने के लिए कुछ ऑथर ने ये चीजें बढ़ा के दे दी है दोस्तों, इसका कहीं भी यूज नहीं है। अगर आपको ये नहीं पता ये नेस्टेड है तो क्या हो जाएगा, कुछ नहीं होगा। अगर आपने पता भी है कि इसको नेस्टेड कहते हैं तो आपने क्या उखाड़ा, कुछ नहीं उखाड़ेंगे आप, ठीक है। तो ये सिर्फ एक बुक के अंदर ही टॉपिक दे दिया और बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर ये नेस्टेड का मतलब क्या होता है, ये नेस्टेड इफ क्या होता है, ये कैसे लिखते हैं। अरे कुछ नहीं लिखते हैं, मैं आपको कहता हूँ कि इफ के अंदर कुछ भी लिखेगा और एल्स के अंदर भी कुछ भी लिखेगा, सिर्फ एक चीज नहीं लिख सकते, इसके अलावा आप सब कुछ लिख सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। बस वो आपको नहीं लिखना है, वो मैं आपको जल्दी बताऊंगा वो चीज़ क्या है। बाकी आप इसके अंदर जो इच्छा हो, आप यहाँ पर कॉलिंग लिखिए, आप यहाँ पर असाइनमेंट कीजिए, आप यहाँ पर फोर लगाइए, यहाँ आप लोग वाइल लगाइए, यहाँ आप लोग फंक्शन को कॉल कीजिए, जो आपकी इच्छा हो, जैसा आपको समझ में आ रहा है आप सब कुछ कर सकते हैं इफ के अंदर एल्स के अंदर। ये कहीं लिखा हुआ नहीं है कि, कि इफ के अंदर इफ आए नेस्टेड इफ है, ये कुछ लोगों ने अपने मन से बनाया दोस्तों, इससे थोड़ा सा बचें।
मुझे बड़ा इरिटेशन होती है क्योंकि स्टूडेंट को मतलब मैं पिछले बारह सालों से इस इंडस्ट्री में हूँ, काफ़ी टाइम से सी सी पी पी जावा और python पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। मैं जानता हूँ कि स्टूडेंट को बारह सालों से पढ़ाते हुए सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन आते हैं वो यही आते हैं कि सर ये नेस्टेड क्या होता है, नेस्टेड इफ का क्या रूल है। अरे कोई रूल नहीं है नेस्टेड इफ का, बस कंडीशन अगर ट्रू है तो अंदर वाला जो भी लिखा है उसको चला लो, और अंदर चाहे इफ हो तो उसको चला लो, अगर नहीं है तो कुछ और लिखा तो उसको चला लो, भाई चला लो ना भाई, क्या दिक्कत है, ठीक है। तो ये बदमाशी जो ये लोग करते हैं ऑथर, मुझे बड़ा इरिटेशन होता है कभी कभी, गुस्सा भी आता है यार, फालतू का टॉपिक दे रखे। अब एक टॉपिक और दे रखा है, मैं आपको एक और बता देता हूँ। वो कहते हैं कि अगर इफ के अंदर या सॉरी एल्स के अंदर, एल्स के अंदर, एल्स के अंदर वापस अगर इफ आ जाए तो उसको बोलते हैं लेडर इफ है। अरे यार क्या लेडर बोलनी है, लेडर मतलब सीढ़ियाँ। तो अब आप देखिए इस प्रोग्राम को, मैं आपको दिखा देता हूँ, तो यहाँ पर सीढ़ियाँ बन रही है, तो मैं कहूँगा ये सीढ़ियाँ बनी हुई है, लेडर बनी हुई है, तो आप कहोगे इसका करना क्या लेडर का, कुछ नहीं करना, जो लॉजिक था वो तो हम लोग बना ही रहे, ठीक है। तो ये दो दो टॉपिक है, लेडर इफ एल्स और नेस्टेड इफ एल्स. ये मैं मतलब ये दोनों नाम मैं यूज़ नहीं करूँगा, बहुत ही वाहियात ये चीज़ें हैं, ठीक है। तो आपको भी ये चीज़ यूज़ नहीं करनी है, सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए होता है, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पर ये समझाना चाहूँगा कि हमने अभी तक दो कीवर्ड पढ़ लिए, वो है एक तो है इफ और एक है एल्स, ओके। तो इफ एल्स खाली इफ लिख सकते हैं, इफ एल्स कॉम्बिनेशन में लिख सकते हैं। हाँ, एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर ट्रिक बता देता हूँ, python ने python ने क्या कर रखा है, python ने हमें तीन कीवर्ड दे रखे हैं। कितने? तीन। यहाँ से सुनिएगा भाई, एक तो दे रखा है दोस्तों इफ, एक दे रखा है एल्स और एक दे रखा है एल इफ. एल इफ का मतलब होता है एल्स और इफ कंबाइंड में, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो अगर आप इस प्रोग्राम को देखें, इसका मतलब होता है कि ये तब यूज करना है जब एल्स के अंदर इफ आ रहा हो, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखें तो मैंने इस प्रोग्राम के अंदर कहीं भी एलिफ यूज नहीं किया है, आपको दिख रहा होगा शायद, है ना ये दोस्तों। हाँ, मैंने कहीं भी एलिफ यूज नहीं किया है। आप चाहे तो एलिफ यूज कर सकते हैं और ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि सर ये पर्टिकुलर प्रॉब्लम एलिफ से सॉल्व होगी, नहीं, ऐसा कोई रूल नहीं है। आप देखेंगे यही प्रॉब्लम मैं एलिफ से भी सॉल्व कर सकता था और बिना एलिफ के भी सॉल्व कर सकता था। कैसे करते हैं ध्यान सुनिएगा। ये जो एल्स है, एल्स के जस्ट बाद में क्या आ रहा है, इफ आ रहा है, तो आप इसको एलिफ कर सकते हो। देखो मैं हटा रहा हूँ यहाँ से और इसको एलिफ कर दिया ऐसे, ठीक है। तो ये कीवर्ड इसका सारा ले सकते हैं। फिर नोटिस करो, देखो ये जो एल्स है, ये जो एल्स है, इसके अंदर दोबारा क्या आ रहा है, इफ आ रहा है, आ रहा है इफ। तो आप इसको क्या कर सकते हो, कंबाइन कर सकते हो, एलिफ कर सकते हो। बस इसको एलिफ नहीं कर सकते आप। क्यों नहीं कर सकते हैं? क्योंकि सर इसके लिए तो कोई इफ बचा ही नहीं। इस प्रोग्राम को दोबारा चला कर देखते हैं, ठीक है। यहाँ पर इंडेंट का इशू आ गया भाई कि भाई एलिफ हो गया तो ये फिर कौन सा इफ है, किसमें है, तो आपको बड़ा ध्यान रखना पड़ता है यहाँ पर। तो इसको हम लोग पहले तो ये आप समझ लीजिएगा कि एलिफ लगाना का मतलब ये है कि आप अपने प्रोग्राम को कंफ्यूज कर दे रहे हो, खुद कंफ्यूज हो जाते हो। तो आई होप अगर आपको इफ एल्स आता है तो आपको कभी एलिफ की जरूरत नहीं पड़ेगी।
अगर आप एलिफ से कंफर्टेबल नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है, मैं खुद कंफर्टेबल नहीं क्योंकि मुझे आधी बार तो पता ही नहीं चलता कि ये एलिफ वाला जो है वो किसका कौन किसके साथ में काम कर रहा है, कौन किसके साथ नहीं कर रहा है। जैसे कि इस प्रोग्राम में यहाँ पे इंडेंट का इशू आ गया, तो आप बैठ कर यहाँ पर चेक करेंगे भाई वो इशू कहाँ पर आ रहा है और कैसा आ रहा है, ठीक है। तो वो इशू ये है दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा। देखो ये वाला देखिएगा आप, इस वाले इफ में एक ही इंडेंट है, ये वाला एंगल और एक ही स्टेटमेंट है। अब ये जो एलिफ है ये पूरा आपका एक नया बन गया हेडिंग, इसके अंदर एक इंडेंट तो ये वाला हो गया दोस्तों, ये देखो ये ज़्यादा हो गया, हो गया ना, और ये वाला आपने थोड़ा कम दे दिया, तो इसको दोनों को अलाइन करना पड़ेगा। तो मैं इसको क्या करता हूँ, अलाइन कर देता हूँ, ये लीजिए। अब दोनों लाइन अलाइन होगी। अब देखिएगा यहाँ से जब आप आते हो तो ये हमारी हेडिंग हो गई, और ये जो है हमारा ये वाला, ये हो गया इंडेंट, ये वाला इंडेंट हो गया। तो इसमें इंडेंट ज़्यादा और ये इसका इंडेंट कम है, तो इसको भी क्या करना पड़ेगा, इसके अंदर डालना पड़ेगा, ठीक है। और ये वाला जो है वो अगेन ये जो प्रिंटफ है ये वाला, ये इस एल्स के अंडर में है, तो उसको और अंडर डालना पड़ेगा। ये हो गया। चलो इस प्रोग्राम को चलाते हैं। अभी भी दिक्कत आ रही है, अभी क्या, अभी कहाँ दे दी भाई दिक्कत, क्या हो गई यहाँ पर, यहाँ पर आ गया। और चेक करते हैं दोस्तों, पता नहीं बड़ी दिक्कतें होती है इस टॉपिक में तो यार, बहुत ही मतलब इंडेंट का लफड़ा होता है, तो इसलिए मैं कहता हूँ एल्स इफ काम ना ले, एलिफ। आ, तो यहाँ पर ये, ये हो गया, ये आ गया, इसको वापस यहाँ से करेंगे, बैक करेंगे, ठीक है। इसको भी मैं देखो, ये मैं चाहता हूँ कि ये सब कुछ ऑटोमेटिक कर दें, ये खुद ब खुद ऑटोमेटिक सेट करेगा, इसको करने दो। पता नहीं ये एलिफ क्यों बनाया गया, मुझे तो ये भी समझ में नहीं आता, बहुत ही ठीक है। अब अभी भी दिक्कत आ रही है, अभी ये क्या दिक्कत कर रहा है कि ये इसका पोजीशन सही नहीं है, तो ये आ गया एल्स, ये आ गया इफ, और इसको इसके अलाइन करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं, ये फिर आ गया, इसको भी अलाइन करना पड़ेगा, ये लीजिए, ये फिर अलाइन करना पड़ेगा, ये लीजिए, ये भैया तू ले ले, ये लो, अब चला है। मतलब आपके पास में मैं आपको ये दिखा रहा था कि जब आप ऑटोमेटिक भी करते हो तो भी आपके इंडेंट में गड़बड़ियाँ होती हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें यूज़ ना करें तो ज़्यादा अच्छा है। तो कब इसको यूज़ करें, ये क्यों बनाया गया, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ये सेम प्रोग्राम है, देखो चल रहा है, मैं यहाँ पर डालता हूँ फिफ्टी थाउजेंड तो फोर्टी आना चाहिए आंसर, और फाइव थाउजेंड डालूंगा तो मुझे कितना आना चाहिए भाई, फाइव थाउजेंड डालूंगा तो टेन परसेंट आना चाहिए। ये लीजिए फाइव थाउजेंड और टेन परसेंट, सही है प्रोग्राम। तो ये एलिफ बनाया किस लिए गया है, ठीक है। तो एलिफ को क्या करेंगे दोस्तों, एलिफ को मैं आपको समझाता हूँ कि एलिफ का एक्चुअली में यूज़ क्या था। अगर आप एलिफ को हटाते हैं दोस्तों तो आपका प्रोग्राम कुछ इस तरह से बनेगा, इनसाइड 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 इनसाइड, ठीक है, ये बनेगा। देखो इस तरह से पूरा का मैं आपको दिखा रहा हूँ वापस है ना, अंडू कर कर, तो आपका प्रोग्राम कुछ इस तरह से बनेगा, तो आपके पास में ये जो स्टाइल होती है वो लेडर स्टाइल होती है। अगर आप इस स्टाइल से बचना चाहते हो, लेडर से बचना चाहते हो, तो आप क्या कीजिए, एलिफ का यूज़ कीजिए। एलिफ का यूज़ का मतलब है कि आपको एक ही पैटर्न यूज़ करना है, एक ही अलाइनमेंट यूज़ करना है। सबको यहाँ पर आप यहाँ पर डाल दीजिए, यहाँ पर, ठीक है, आप समझ रहे हो, सबको लेकर चिपका दीजिए दीवार की तरफ। ये हमारी दीवार है बस, और आपका मामला यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, बस ये इतना ही करना था। तो ये चीज़ मैं आपको इसलिए नहीं बता रहा था पहले, ताकि आपको पता तो चले कि अगर आपको यहाँ पर फिर देखो इनको फिर अरेंज करो, यहाँ बैठकर ये अरेंज करो, ये अरेंज करो, यहाँ से भी इसको भी यहाँ पर ले आओ, ठीक है, प्रिंट लगाओ, इसको भी अरेंज करो, तो बड़ा दिक्कत वाला काम है एल इफ लगाना मेरे हिसाब से। ठीक है, ये आपकी चॉइस है। देखो ये प्रोग्राम अभी भी चल रहा है। तो कहने का मतलब है कि एलिफ होता है, ये मेरा मेन मकसद था बताना। अगर आप मेरी बात मानो तो मैं कंफर्टेबल नहीं रहता ज़्यादा एलिफ के साथ में, मैं कंफर्टेबल रहता हूँ एल्स के साथ में। तो कोई दिक्कत नहीं है, आप एल्स के साथ काम कर सकते हैं, एल्स के अंदर इफ ले ली, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप इनको चाहते हो सर एल के एल्स के अंदर एल्स इफ को लेकर मैं एलिफ ले लूँ, आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, एरर नहीं है। बट वहाँ पर आपके पास में वो एक ही आपके पास में इंडेंट होने चाहिए, वहाँ पर याद रखिएगा बस इतना सा लॉजिक याद रखेंगे तो आपका काम हो जाएगा। तो यही था दोस्तों हमारे पास में इफ स्टेटमेंट को लेकर सारी कहानी, और इफ के साथ में हमने एलिफ भी कर लिया है। इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मैं आपसे दोबारा वीडियो, नए वीडियो मिलूंगा नए कॉन्सेप्ट के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू.